बच्चों, सौ शब्द प्रति मिनट गति का डिक्टेशन। डिक्टेशन में आने वाले फ्रेजेस पहले लिखें। प्रस्तुत किया जा सके। अधिक से अधिक। वित्तीय वर्ष। सामान्य कामकाज। सत्तारूढ़ दल। दूर करने के लिए सर्वविदित है कि मांग कर रहा है। आंतरिक मामला है। ठहराया जा सकता है। दुरुपयोग कर सकती है। लोकतांत्रिक प्रक्रिया ली जानी चाहिए। हो सकता है। लंबी अवधि के लिए खर्च कर दी जाए। माना जा सकता है। स्वीकार कर सकती है। राज्य सरकार ने आंतरिक कलह दुरुपयोग कर रही है। सत्तारूढ़ पार्टी आंतरिक लड़ाई धकेला जाना चाहिए। औपचारिक प्रक्रिया लंबे समय के लिए इजाज़त ली जानी चाहिए। विधानसभा में सामाजिक सेवा राज्य सरकार इस बात का खुलासा सरकार की ओर से ऐसा लगता है कि राजनीतिक कारणों से स्वीकार करने को तैयार इस बात को स्वीकार कर लिया जाए। प्रश्न यह उठता है कि बात यह है कि ऐसी स्थिति में सत्ता पक्ष की ओर से कुल मिलाकर यह स्पष्ट है कि आंतरिक विवाद। तो बच्चों, ये मैंने आपको इस डिक्टेशन में जो फ्रेजेस आ रहे हैं उसको मैंने आपको नोट करा दिया। अब आप इसको सौ शब्द प्रति मिनट गति से लिखें। यस, कर्मचारियों की हड़ताल के कारण बजट तेईस मार्च को प्रस्तुत किया जा सका और 31 मार्च तक पूरा बजट पारित कराना संभव नहीं था। इस तर्क को मान भी लिया जाए तो फिर अधिक से अधिक दो माह का लेखानुदान ही पर्याप्त था, जिससे बजट पर पूरी तरह बहस हो सके और नए वित्तीय वर्ष में सरकार के सामान्य काज कामकाज में रुकावट पैदा न हो। <clears throat> विपक्ष का यह आरोप है कि सत्तारूढ़ दल में नेतृत्व के लिए जो कसमकस चल रही है उसे ही दूर करने के लिए चार माह का समय मांगा गया है। यह सर्वविदित है कि सत्तारूढ़ दल का एक गुट <clears throat> वर्तमान नेतृत्व को बदलने की मांग कर रहा है और उसने सदन की बैठकों का बहिष्कार करने तक की धमकी दे रखी है। सत्तारूढ़ दल का नेता कौन हो, यह उसका अपना आंतरिक मामला है, लेकिन सदन का उस विवाद को सुलझाने में उपयोग करना किसी भी मानदंड से उचित नहीं ठहराया जा सकता है। यदि लेखानुदान की अवधि को बढ़ाने की छूट दी गई तो सरकारें इसका दुरुपयोग कर सकती हैं और लोकतांत्रिक प्रक्रिया को गहरा आघात लग सकता है। लोकतंत्र में सरकार द्वारा किए जाने वाले खर्च के हर पैसे की स्वीकृति विधानसभा या संसद से ली जानी चाहिए, लेकिन यदि लंबी अवधि के लिए लेखानुदान प्राप्त किया गया तो हो सकता है बजट की आधी राशि सदन की स्वीकृति के बिना ही खर्च कर दी जाए। यह स्थिति आपत्तिजनक ही होगी। जहाँ तक राजस्थान का प्रश्न है, बजट प्रस्तुत करने में विलंब के कारणों को मान भी लिया जाए तो भी इतनी लंबी अवधि के लेखानुदान को उपयुक्त नहीं माना जा सकता। सरकार चाहती तो अप्रैल में पूरा बजट स्वीकार करा सकती थी, जैसा कि लोकसभा में होता आया है। राज्य सरकार ने इतनी लंबी अवधि के लिए लेखानुदान पास कराने से विपक्ष के इस आरोप को बल मिलता है। सत्तारूढ़ दल अपनी आंतरिक कलह को निपटाने में सदन का दुरुपयोग कर रही है। सत्तारूढ़ पार्टी की आंतरिक लड़ाई व सत्ता की छीना झपटी में नहीं धकेला जाना चाहिए। लेखानुदान एक औपचारिक प्रक्रिया है और <clears throat> इसी वजह से उस पर बहस नहीं की जाती है। लेकिन यदि लंबे समय के लिए लेखानुदान प्राप्त किया जाता है तो उस पर बहस होनी चाहिए और कटौती प्रस्ताव प्रस्तुत करने की इजाज़त ली जानी चाहिए। विधानसभा में विपक्ष के इस तर्क को भी नहीं माना गया। विपक्ष के नेता ने कहा कि <clears throat> इतनी लंबी अवधि के लिए लेखानुदान प्राप्त करने से विकास के काम की गति अवरुद्ध होगी, क्योंकि सरकार सामाजिक सेवाओं पर बजट के अनुरूप खर्च नहीं कर सकेगी। राज्य सरकार का इन <clears throat> सभी तर्कों पर ध्यान न देना अनुचित ही माना जाएगा। 31 मार्च के बाद बजट पर बहस कराने में सरकार को क्या आपत्ति है, इस बात का खुलासा भी सरकार की ओर से नहीं किया गया है। ऐसा लगता है कि राजनीतिक कारणों से ही, जिनमें असंतुष्टों की धमकी भी शामिल है, सरकार ने चार माह का लेखानुदान पास करवाया है। मुख्यमंत्री आज भी यह स्वीकार करने को तैयार नहीं है कि उनके नेतृत्व को उन्हीं की पार्टी वाले चुनौती दे रहे हैं। यदि उनकी इस बात को स्वीकार कर लिया जाए तो फिर प्रश्न यह उठता है कि चार माह का लेखानुदान पास कराने की आवश्यकता क्यों पड़ी। एक और बात यह है कि सरकार ने पूरा बजट सदन में प्रस्तुत किया है। ऐसी स्थिति में उस पर बहस कराने में वह क्यों असंभव है, इसका भी कोई उत्तर सत्ता पक्ष की ओर से नहीं दिया गया। कुल मिलाकर <clears throat> यह स्पष्ट है कि सरकार अपनी ही पार्टी के आंतरिक विवादों में उलझी हुई है और उसे भय है कि नेतृत्व का प्रश्न सुलझे बिना असंतुष्टों का विरोध कहीं विद्रोह में परिवर्तित नहीं हो जाए। धन्यवाद।